हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? और इस टॉपिक के लिए बच्चों ने बहुत ही ज़्यादा मैसेजेस किए हैं, तो मैंने आपको पहले ही कहा था जो हमने general knowledge with special reference to J and K start किया है, हम इसका कोई भी नया टॉपिक तब तक स्टार्ट नहीं करेंगे जब तक हमारे पुराने टॉपिक ख़त्म ना हो। तो आज आप देख रहे हैं पार्ट थ्री का ई सब पार्ट। इससे पहले आपको बता दूं, हमने ए बी सी डी करके चार पार्ट ऑलरेडी किए हैं। आप इस आई बटन पे जाएंगे तो आपको वो उसकी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। तो popular personalities of J and K की हम बात कर रहे थे, लेकिन आपको मैं एक चीज़ बता दूं, एग्ज़ाम में हो सकता है आपसे नेशनल लेवल की भी पूछी जा सके, क्योंकि पॉपुलर पर्सनालिटीज़ आपसे पूछी जाएंगी। ये ज़रूरी नहीं है कि चांसेस हैं, आप मान के चलें सेवेंटी परसेंट चांसेस हैं कि J&K से हो, लेकिन बाहर से भी पूछी जा सकती है, तो आपको उस तरह से तैयारी करनी है। तो वीडियो आज हम जो कर रहे हैं, तो ये मैं आपको बताऊंगा हम कहाँ से कर रहे हैं अपना लास्ट पार्ट। ये हम कंफर्म करने के लिए कर रहे हैं कि कहीं हमने कोई मिस तो नहीं कर दी। तो ये जो हम करेंगे, ये हम करेंगे, आपको बता दूं, जो ऑलिव बोर्ड के नोट्स हैं जो मैंने आपको रिकमेंड किए थे, उनसे हम आज क्रॉस चेक करेंगे कि अगर हमारे कोई भी पॉपुलर पर्सनालिटी छूट चुकी है तो वहाँ से हम कवर करने की कोशिश करेंगे और इस टॉपिक को ख़त्म कर देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपका थोड़ा सा टाइम लूँगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे, मैं आपको बता भी नहीं सकता कितने सारे बच्चों के अभी तक मैसेजेस पड़े हुए हैं और जिनको रिप्लाई नहीं कर पाया हूँ मैं। उन सब का ये था कि जिस तरह से उन लोगों ने Accounts Assistant की टेस्ट सीरीज़ दे रहे हैं, उन्हें दिख रहा है खुद में इम्प्रूवमेंट होते हुए। फिर जेके बैंक जो कि उनका आ, हम लोगों ने पिछले साल टेस्ट दिए थे, तो वो दोबारा हम ले आए, तो बच्चे कह रहे थे कि जैसे स्पेशल रिक्रूटमेंट की अगर नोटिफिकेशन आई है तो उन्हें स्पेशल रिक्रूटमेंट के भी टेस्ट चाहिए। तो मैं आपको बता दूं, ऑलिव बोर्ड नहीं बनाता है ये टेस्ट, क्योंकि आपको पता है कि तकरीबन कितने ही लोग, हज़ार लोग मैक्सिमम हम टेस्ट ले सकेंगे और वो इतना प्रॉफिटेबल नहीं होता। मैंने बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करी है इस बार, क्योंकि Accounts Assistant के लिए उनको कन्विंस करना काफ़ी मुश्किल था, क्योंकि उनकी टीम को पूरा काम फिर स्टेट के अकॉर्डिंग करना पड़ता है। तो प्रीवियस ईयर तो वो सारी चीज़ें अलग थी, तो बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट की है। और उसके बाद दूसरी चीज़ आती है कि जो उनके रेट होते हैं उन्हें किस तरह से कम किया जाए। तो ये मैं आपको बता रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करने के बाद उन्होंने Class IV रिक्रूटमेंट की भी टेस्ट सीरीज़ निकाल दी है उन बच्चों के लिए। तो आपको मैंने कहा था कि आप लोगों को अपना संडे अब मुझे देना पड़ेगा, तो वो तो अब मुझे लग रहा है कि आप लोगों का संडे और मेरा शायद से सैटरडे संडे सभी आप लोगों के लिए चला जाएगा। तो चलिए आपको मैं एक चीज़ छोटी सी दिखा दूं कि कहाँ से आप लोग कर सकते हैं वो।
अभी तक आप लोगों को पता है कि ओलिव बोर्ड की ऐप को आपको जाना है गूगल प्ले स्टोर पे और डाउनलोड करना है। तकरीबन J&K से अभी तक 2500 लोग जो हैं वो Accounts Assistant के टेस्ट दे रहे हैं और मैं ये आइडिया लेके जा रहा हूँ कि मिनिमम 5000 हम लोग जेके बैंक के टेस्ट देंगे ताकि हमें रियल टाइम एग्जाम की फील आए और हम इम्प्रूवमेंट करें। Accounts Assistant के लिए जो मैंने चीज़ बच्चों को समझाई थी वो चीज़ होती हुई दिख रही है। बच्चे खुद अपने आप को एनालिसिस कर रहे हैं, अपना वीक एरिया ढूंढ रहे हैं और उस पर काम कर रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो अब आप ओलिव बोर्ड की साइट पे जब जाएंगे, आपको साइन अप करते ही यहाँ पे नीचे कुछ दिख जाएगा, जेके बैंक पंचायत असिस्टेंट और Class IV करके। आप जब क्लिक करेंगे इस पे तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा जेके Class IV special recruitment. 10 mock test इन्होंने बनाए हैं बहुत रिक्वेस्ट के बाद, और यहाँ पे आपको जेके पंचायत के लेसन्स भी मिल जाएंगे जिसको आज हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये फ्री था लेकिन उसके बावजूद भी मुझे उनसे परमिशन लेनी पड़ी है कि मैं इस पे वीडियो बनाऊं या नहीं, क्योंकि कॉपीराइट क्लेम कर सकते हैं वो। तो बात करते हैं, जब आप जेके Class IV पे जाएंगे, प्राइस क्या होगा इसका, कितना होगा, क्योंकि मुझे पता है कि बहुत टेंथ से ट्वेल्थ क्लास के बच्चे थे, तो रेट कितना होना चाहिए इस टेस्ट सीरीज़ का। तो मैंने वापस से आपको बता दूं कि ये जो टेस्ट सीरीज़ का रेट है ये आपकी बाकी सब टेस्ट सीरीज़ से कम है जो भी अभी तक आपके सामने। जब आप इस पर क्लिक करेंगे आपको ये येस श्योर पे जाएंगे, आपको पता है कि किस तरह से करना है। 399 इनका रेट है, लेकिन आपको डिस्काउंट मिल जाता है जब भी आप लोग यहाँ पे have a coupon code डालते हैं। ये लोग आप लोगों को बता दूं, ये आप Accounts Assistant के लिए जो देख रहे हैं वो भी, और जो लोग जेके बैंक के लिए हैं वो भी आपको बता दूं, आप लोगों को कूपन कोड पे जाना है, बिना स्पेस के आपको इस तरह से Triple S लिखना है और आपको रिडीम पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको ये तकरीबन तीन सौ उन्नीस रुपये की टोटल पड़ेगी, यानी कि थर्टी रुपीज़ पर टेस्ट। बाकी आपकी टेस्ट सीरीज़ थोड़ी कॉस्टली है, थोड़ी क्या ज़्यादा फ़र्क नहीं है, वो फोर्टी पर टेस्ट है। तो इतना आपको बता दूं, जो एक आपको एटमॉस्फेयर मिल रहा है, इससे ज़्यादा आपको चीज़ें क्लियर होंगी। क्लासेस आपकी चल रही हैं, Class IV special recruitment की भी, जेके बैंक की भी और Accounts Assistant की भी। अब बात करते हैं हम आज के टॉपिक की। आपको बता दूं, जब आप जेके बैंक, जेके अकाउंट, पंचायत Accounts Assistant पे जा सकते हैं, इसका पीडीएफ या इसका जो भी मटेरियल है आपको मैं वीडियो के बाद में देने की ज़रूरत नहीं है, आपको ओलिव बोर्ड के ऐप पे ये फ्री मिल जाएगा। ये पहला है टॉपिक जो फ्री अवेलेबल है, तो कोई भी वहाँ से जाके पढ़ सकता है। तो यहाँ पे आप जब जीके खोलेंगे आपको पूरे चैप्टर वाइज नोट्स मिल जाएंगे हर एक सेक्शन के, और आपको सिर्फ इसके लिए भी वन टाइम ही पेमेंट करनी है। ऐसा नहीं है कि आपको हर एक कंपोनेंट खरीदना है डेढ़ सौ या दो सौ रुपये का जो आजकल चल रहा है मार्केट में, ऐसा नहीं है। आपको टोटल शायद से तीन सौ रुपये में छः की छः कंपोनेंट सारे मिल जाएंगे। तो जब आप पॉपुलर नेम्स पर्सनालिटीज़ पे जाएंगे तो अब बात करते हैं हमारे टॉपिक की कि क्या होगा। इस तो आप यहाँ पे अब अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, जब भी आप ओलीबोर्ड के ऐप पे जाएंगे ये आपको फ्री है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे जितने भी पॉपुलर पर्सनालिटीज़ हैं all over India related to religion, politics, science, scientific discoveries, geographical, sports, history, जो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हैं उन्हें डिस्कस किया गया है ताकि कोई भी चीज़ आपकी ऐसी ना हो जो छूट जाए। तो हम बात करेंगे आज J&K के साथ साथ जो एक ओवरऑल कंसेप्ट है जो India की इम्पोर्टेंट है उनकी भी। जैसे आपको पता है महात्मा गांधी, सबको पता है इनके बारे में। इनको महात्मा का जो है हम अब ऊपर ऊपर से ही पढ़ेंगे क्योंकि आपको पीडीएफ मिल जाएगा, आप इसको रीड कर सकते हैं। पीडीएफ क्या है, ये आपको ऐप पे ही मिल जाएगा। तो महात्मा गांधी को क्या कहा जाता है? Father of the nation, Bapu Mahatma. Title जो है महात्मा का वो कहाँ पे मिला था? तो वो मिला था साउथ अफ्रीका में 1914 में। इस सब के साथ ही बापू, बापू भी कहा जाता है और गांधी जी भी कहा जाता है। और जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि थर्टीएथ जनवरी को मार्टियर्स डे के रूप में भी मनाया जाता है। तो Gandhi ji was the winner of the Time magazine of the year award in 1930। तो जितनी भी चीज़ें आप देख सकते हैं इंपॉर्टेंट है, पॉपुलर पर्सनालिटीज़ को लेके पॉलिटिक्स हो या जिस तरह से, तो ये सारी आपकी यहाँ पे कवर हो जाएंगी। खान अब्दुल गफ्फार खान, आ, इनके बारे में अगर मैं बात करूँ तो इन्हें फ्रंटियर गांधी भी कहा जाता है। एसएससी में ये सबसे फेवरेट क्वेश्चन है क्योंकि ये क्वेश्चन बार बार पूछा गया है कि फ्रंटियर गांधी किसे कहा जाता है, तो ये कहा जाता है आपका अब्दुल गफ्फार खान जी को। इस सब के साथ ही अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, नीचे आप देख सकते हैं Dadabhai Naoroji, grand old man of India, unofficial ambassador of India भी इन्हें निकनेम दिए गए हैं। तो बात करें इसके साथ ही वाल्मीकि जी, आदि कवि जो पहला पोइट कहा जाता है। अब यहाँ पे बात करें हम तो यहाँ पे ये चीज़ें आपको पता होना ज़रूरी है। हो सकता है आपसे एग्ज़ाम में J&K से ना पूछ के ऑल ओवर India कोई एक क्वेश्चन पूछ लिया जाए, क्योंकि आपको पता है एक से दो मार्क्स का ये टॉपिक है। तो स्टेट के हम कवर कर चुके हैं, इसी में ही हम कवर करेंगे। वैसे आप देख सकते हैं नागार्जुन, इन्हें इंडियन आइंस्टाइन भी कहा जाता है। अब ये नाम जो है ये आपके आ जाएंगे पॉपुलर पर्सनालिटीज़ जो आपकी साइंटिफिक कहा गया है उसमें। ना, नागार्जुना को आइंस्टाइन ऑफ India भी कहा जाता है। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में। ये आपके लिए जिन बच्चों ने Class IV का एग्ज़ाम भी देना है उनसे भी ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आइंस्टाइन ऑफ India किसे कंसीडर किया जाता है, तो उनका आंसर है नागार्जुना। तो ये आपको बताना चाहिए। Lal Bahadur Shastri the man of peace इन्हें कहा जाता है और ये दूसरे प्राइम मिनिस्टर थे। पहले प्राइम मिनिस्टर कौन थे वो आप सबको पता है, जवाहरलाल नेहरू जी। जवाहरलाल नेहरू जी के साथ अगर मैं अब यहाँ पे थोड़ी सी अगर आप लोगों से बात करूँ हमारी J&K की हिस्ट्री की, तो जवाहरलाल नेहरू जी के ने किस राज्य के साथ इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन को साइन किया था, आप लोग कमेंट में लिख के मुझे बताएँ। और इस सब के साथ एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, तो आपको बताना है कि पहले सदर रियासत कौन था, यानी पहली, पहले गवर्नर कौन थे जम्मू कश्मीर के, तो ये आपको बताना है। अब यहाँ पे एक चीज़ आपको मैं बता दूं, जो मैंने आपको नेशनल पार्क जो हम लोगों ने इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन प्लेस करी थी, वहाँ पे मैंने आपको एक चीज़ सिखाई थी और समझाई थी कि सलीम अली, जिन्हें बर्डमैन भी कहा जाता है, अब अगर आपसे पूछा जाए यहाँ पे एक पार्क है सलीम नेशनल पार्क, और अगर मैंने आपको कहा था बर्ड सेंचुरी पूछी जाए तो वो कहाँ पे है, तो वो है आपकी गोवा में। तो आप देख सकते हैं आपकी हर एक चीज़ कवर होगी, जो चीज़ें आपने को मैंने पढ़ाई है वो भी चीज़ें आपको पता चलेगी, क्योंकि कंफ्यूज करने के लिए आपको मैंने बताया था कि आसानी से चीज़ें पूछी जा सकती हैं एग्ज़ाम में। तो सलीम अली बर्ड सेंचुरी अगर पूछी जाए तो वो गोवा में है आपकी, और नेशनल पार्क अगर पूछा जाए तो वो जम्मू में है। जवाहरलाल नेहरू जी को आप लोगों को मैंने अभी बताया है, ऑटोबायोग्राफी का नाम पता होना चाहिए। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद देश रत्न इन्हें कहा जाता है, आज़ाद शत्रु कहा जाता है, और ये पहले प्रेसिडेंट थे किसके, India के। इसके बाद राजा राम मोहन रॉय, ये सारे जितने भी आप देख सकते हैं, ये सारे आपको मैं बता दूं कि आप लोगों को पीडीएफ ये यहीं पे मिल जाएगा, आप यहाँ पे जाके पढ़ सकते हैं। तो अब अगला है यहाँ पे शंकराचार्य। शंकराचार्य मैंने आपको बताया एक टेंपल भी है, शंकराचार्य कमेंट में लिख के बताएं किस डिस्ट्रिक्ट में है। ये सारे आपके इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन में कवर हुई हैं चीज़ें। इसके बाद Sardar Vallabh Bhai Patel, iron man of India, इनका बर्थडे कब होता है? अब तो आप लोगों को ये याद होगा, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को इनका बर्थडे होता है, और इसी दिन J&K और लद्दाख दो अलग-अलग यूनियन टेरिटरीज बन गई थी। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि कौन है PT Usha, queen of Indian track and field, आपसे डायरेक्ट एमसीक्यूज के फॉर्म में पूछे जा सकते हैं। पोइट की अगर बात करें तो रविंद्रनाथ टैगोर सबसे ऊपर आते हैं। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी इनका सबसे इम्पोर्टेंट है, क्यों? क्योंकि इन्होंने लिखी है हमारे जो हमारा वंदे मातरम है वो। तो आप देख सकते हैं जितनी भी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ है, चाणक्य, सरोजिनी नायडू, सरोजिनी नायडू को नाइटिंगेल ऑफ India भी कहा जाता है। अब आपसे क्वेश्चन है nightingale of Jammu and Kashmir किसे कहा जाता है, वो कमेंट में लिख के बताएं, और मुझे पता है आप लोग आंसर दे देंगे क्योंकि आप लोगों ने पहले पार्ट पढ़े हुए हैं। तो ये सारे आप देख सकते हैं जितने भी इंपॉर्टेंट हैं, सौरव गांगुली, सचिन तेंदुलकर, मिल्खा सिंह, आपको एक क्विक रिवीजन के लिए बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं हम सीधा हमारे स्टेट के बारे में जो आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। तो ये सारे आप देख सकते हैं जितने भी कवर हो सकते हैं इन्होंने सब कवर करने की कोशिश की है।
अब मैं अगर यहाँ पे आपसे बात करूँ, हमने इनके बारे में पढ़ा है और ये हमने पढ़ा है history of Jammu and Kashmir में। क्या आपको पता है कि इन्हें किस निकनेम से बुलाया जाता है? तो इन्हें कहा जाता है प्रिंस ऑफ पिलग्रिम्स। तो ये जो हैं ये चाइनीज़ बुद्धिस्ट मॉन्क थे, स्कॉलर थे, ट्रैवलर थे, ट्रांसलेटर थे, who travel to India in the seventh century and describe the interaction between Chinese Buddhism and Indian Buddhism during the early Tang dynasty. Tang dynasty became famous for his 17 year old, uh, 17 year overland journey to India. तो ये आपको मैंने बताया था हमारे history of Jammu and Kashmir में भी। तो ये सारे आप देख सकते हैं, नाम आपको दिख रहे हैं यहाँ पे, जितने भी आपको ये दिख रहे हैं, आपको बस इनको एक रीड करनी है कि अगर कल को इनमें से आपको कोई क्वेश्चन दिख जाए एग्जाम में तो आप इसका आंसर कर सकें। अब बात करते हैं famous personalities of Jammu and Kashmir जो हम पढ़ चुके हैं एक क्विक रिवीजन के लिए। बख्शी गुलाम मोहम्मद हमने ये पढ़े हैं, नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी में थे, शेख अब्दुल्ला के बाद दूसरे सबसे बड़े नाम थे। इन सब के साथ अगर हम बात करें तो ये प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं हमारी स्टेट के फ्रॉम 1953 टू 64, और ये लॉन्गेस्ट सर्विंग प्राइम मिनिस्टर थे जम्मू एंड कश्मीर के। क्यों थे? क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर में प्राइम मिनिस्टर का फिर उसके बाद हट गया था और चीफ मिनिस्टर आ गया था। फारूक अब्दुल्ला आपको मैंने बताया था नेशनल कॉन्फ्रेंस से थे, शेख अब्दुल्ला के बेटे थे। गुलाम नबी आज़ाद पहले नॉन कश्मीरी सीएम थे, अगर आप इन्हें इस तरह से भी याद रखें तो ये राज्यसभा मेंबर हैं। अभी भी आपको करंट अफेयर का पार्ट भी दिख जाएगा। करण सिंह जो सदर रियासत है, यही क्वेश्चन मैंने आप लोगों से अभी पूछा है और यही चीज़ आपको यहाँ पे क्लियर हो गई है कि आपको जो ये नोट्स है इसमें सारी चीज़ें मिल जाएंगी और सब आपका कवर होगा, इसके बाहर आपको कोई चीज़ नहीं मिलेगी। उमर अब्दुल्ला आपको पता है इलेवन सी एम थे, और इसके बाद मुफ्ती मोहम्मद सैयद जिनकी पार्टी थी पीडीपी। महबूबा मुफ्ती इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको उस टॉपिक में भी बताया था क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये फर्स्ट वुमेन सीएम है इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव कश्मीर की, यानी कि अगर हम बात करें जो J&K है अभी हमारा, तो उसकी फर्स्ट वुमेन सीएम। और अगर आपसे मैं बात करूं लास्ट सीएम कौन था हमारा, तो लास्ट सीएम भी थी हमारी महबूबा मुफ्ती ही। तो ये आपको याद रखना है, फर्स्ट वुमेन सीएम थी। गुलाब सिंह जी के बारे में अगर मैं बात करूं तो डोगरा डायनेस्टी के फाउंडर थे, ये हमने पढ़ा है, कैप्चर्ड किया था इन्होंने, कंकर्ड किया था राजौरी। आपको जो हिस्ट्री का पार्ट है अगर मैं बात करूं यहाँ पे तो वो भी सारा कवर हो जाएगा। ट्रीटी ऑफ अमृतसर हुई थी, 75 लाख रुपीस में खरीदा था, ये सब चीज़ें हमने पढ़ी हैं। तो यहाँ पे हमारा ही एक तरीके से टेस्ट हो रहा है कि हमने क्या-क्या चीज़ें पढ़ी हैं और क्या-क्या चीज़ें एक्चुअल नोट्स में लिखी गई हैं। उसके बाद बात करें महाराजा रणबीर सिंह की, तो महाराजा जो थे वो 1856 से 1885 तक रहे थे। इन्होंने क्या-क्या किया था तो ये आपको पता है कि गिलगित तक, अ, इन्होंने सारा कब्जा कर लिया था। अब यहाँ पे जो ये लाइन है ये आपको शायद से कहीं नहीं मिलेगी। Maharaja Ranbir Singh established translation bureau called Darul तर्जुमाहा। तो ये आपको पता होना चाहिए। प्रताप सिंह आए थे उसके, उनके बाद राजा अमर सिंह थे, इन सब के साथ ही सुभाष काक। तो ये अब आ गए आपके साइंटिस्ट, जो आपको साइंटिस्ट पर्सनालिटीज़ हैं या जो पूछे गए हैं उनमें आपके ये आ गए हैं। सुभाष काक कौन है? तो ये इंडियन अमेरिकन कंप्यूटर साइंटिस्ट है और हिंदुत्व बेस्ड हिस्टोरिकल रिविजनिस्ट है श्रीनगर के। तो ये आपको पता होना चाहिए। Amitabh Mattoo, India's leading thinkers and writers international relations, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। He serves as chairman of governing body Miranda House University of Delhi. तो ये आपको वो हैं जो हमारे स्किप हो चुके हैं। जैनुल अब्दीन अकबर ऑफ कश्मीर, तो ये भी आपको बता दूँ कि इम्पोर्टेंट है, आपसे डायरेक्ट एमसीक्यू की फॉर्म में पूछा जा सकता है। शेख मोहम्मद अब्दुल्ला, मैंने आपको बताया शेर कश्मीर या इन्हें लॉयन ऑफ कश्मीर भी कहा जाता है, तो ये सब हमने पढ़ा हुआ है। ललित गुप्ता कौन थे? ये हिस्टोरियन थे, तो ये काफ़ी फेमस थे। सोनम वांगचुक आपको पता है अभी रिसेंटली इनकी एक वीडियो काफ़ी फेमस हुई है जिसमें इन्होंने कहा है कि चाइनीज़ आइटम्स को बैन कर दें या नहीं यूज़ करें, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि इन्होंने आर्टिफिशियल ग्लेशियर बनाया है लद्दाख में। तो इसी के साथ शाह फैज़ल जी, शाह फैज़ल को भी हमने कवर किया था पॉलिटिकल पार्टीज में। Rajinder Singh ji, brigadier Rajinder Singh was an officer in the Jammu and Kashmir state forces, he was the first recipient of Mahavir Chakra. अब ये चीज़ें हैं जो हम लोग स्किप कर चुके हैं और ये इंपॉर्टेंट है। नाजिर अहमद वानी सोल्जर थे जम्मू एंड कश्मीर के, ये आपको पता होना चाहिए। सनद हुआ आपको पता है रनर अप थी मिस इंडिया में, ये भी हमने कवर किया है। तो ये आप देख सकते हैं मेहरचंद महाजन, टी एस ठाकुर, चैन सिंह, परवेज़ रसूल क्रिकेटर हैं, Parveena Ahangar iron lady of Kashmir. और ये लास्ट में जो आपको दिख रहा है ये सबसे ज़्यादा आपका इम्पोर्टेंट पार्ट है, ताकि आपको बता दूं ये डायरेक्ट आपसे पूछा जा सकता है आयरन लेडी ऑफ कश्मीर कौन है, तो उनका नाम है परवीना अहंगार। तो ये आपको चीज़ें बता दूं। इसी के साथ अगर मैं बात करूं नोट्स के एंड में आपको इस तरह से निकनेम की तरह सारी चीज़ें दी होंगी, तो ये आपको रिवीजन के लिए आसानी रहेगी। साइंटिस्ट के लिए अलग से है, सलीम अली, नागार्जुन, सैयद बंधु। और इसके बाद अगर हम बात करें पोइट ऑथर, इन्हें पूरी सब कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया गया है उसके बाद। और एंड में आप देख सकते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर के अलग से ही बनाए हैं ताकि कोई भी चीज़ स्किप ना हो सके। तो ये सारे आपको ऑलीबोर्ड के ऐप पे ही मिल जाएंगे और एंड में आपको प्रैक्टिस के लिए भी चार से पाँच क्वेश्चन दिए गए हैं। आओ हम सीधा इसी पे आते हैं। मैं कम, तो ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है? तो ये अडोल्फ हिटलर हिटलर की है। आपको मैं बता दूं, ये मुझे याद है क्योंकि मैंने पढ़ा था। फारूक अब्दुल्ला के लिए कौन सी चीज़ है जो सही है? फारूक अब्दुल्ला सीएम रह चुके हैं जम्मू एंड कश्मीर के, ये सही है। Union ministry of external affairs रह चुके हैं, या he is the father of former chief minister Omar Abdullah. तो कौन सा सही है? तो इनके लिए सही है A and C. External affairs minister वो कभी नहीं रहे। आयरन लेडी ऑफ कश्मीर किसे कहा गया है? तो वो कहा गया है परवीन अहंगार को। Chain Singh who belongs to Jammu and Kashmir was the First Olympian from J&K. तो ये था आपका popular names of personality belongs to Jammu and Kashmir और हमारी India. अब ये तो पहला पार्ट फ्री था तो हम इसको डिस्कस कर सकते हैं, मैंने इनसे परमिशन ली थी। तो बाकी के पार्ट जिस तरह से हमारे चल रहे हैं वो चल रहे हैं। आप देख सकते हैं कि नोट्स में सारी चीज़ें आपको पूरी इन डिटेल बताई है, ताकि जो एग्जाम में चीज़ें आएंगी मैं आपको बता रहा हूँ हंड्रेड एंड टेन परसेंट है कि यहीं से ही होंगी, इसके बाहर से कोई चीज़ पूछी नहीं जाएगी क्योंकि इसमें सारी चीज़ें कवर कर दी गई हैं। जो एक डाउट हमें था कि इंडियन, India की पर्सनालिटीज़ पढ़नी है या फिर हमें पढ़नी है जम्मू एंड कश्मीर की, तो आपको यहाँ से क्लियर है कि हमें दोनों को पढ़ना है, ताकि अगर कोई चीज़ आपसे डायरेक्ट पूछी जाए तो हम उसका आंसर भी दे सकें। तो I hope आपको आज का लेक्चर समझ आया होगा। तो जिन लोगों को नोट्स अगर चाहिए, एक्स्ट्रा नोट्स चाहिए इस तरह के, तो आप लोग जाके ये परचेज़ कर सकते हैं, इन्हीं की साइट से आपको मिल जाएंगे। तो I hope आपको सब क्लियर होगा। अब दो चीज़ें आपको बता दूं, बीस जुलाई को हमारा मॉक है बैंक पीओ का ऑलीबोर्ड की ऐप पे ही, तो इसके लिए आप लोग तैयार रहें, अपनी तैयारी को करें, हमारी तैयारी चल रही है। तो I hope आप लोगों को सब चीज़ें समझ आ रही होंगी। आज के लिए सिर्फ इतना ही। जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर एक अपडेट मिलता रहे।